Very good afternoon friends, this is Tapas IAS. Tapas IAS में आपका स्वागत है। सो, ये दूसरा वीडियो है यूपीपीसीएस को लेके, जिसमें लगातार बच्चों जो है स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के ख़िलाफ़ जो है वो अपना आंदोलन को मजबूत कर रहे हैं। और 11 तारीख को गेट नंबर दो के सामने इन्होंने आ, मिलने का जो है वो एक टाइप का एक डिसीजन लिया है। तो आप सब जाएं वहाँ पे और अपना जो भी है मौजूदगी वहाँ पे दर्ज कराएं। और इन बच्चों के सहयोग के लिए आ, मैंने जो लास्ट जजमेंट आया था, अभी सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया है, आप सबको पता होगा कि तेज प्रकाश पाठक वर्सेस राजस्थान का केसेज है। उसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि कैसे कैसे दर बाय दर उन्होंने ये डिफाइन करने की कोशिश की है कि आप एग्ज़ाम के बीच में और या एग्ज़ाम कंप्लीट होने के बाद आप रूल ऑफ गेम जो है वो चेंज कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो। उसके साथ और भी बहुत सारी चीज़ें डिस्कस की है। चवालीस पेज का वो जजमेंट था, उसको मैंने पढ़ा और समझने की कोशिश की और आप लोग की सहूलियत के हिसाब से कि आप लोग को समझने में दिक्कत ना हो तो मैं उसको जो है वो सिनॉप्सिस बेस पे बहुत कम लाइनों में पाँच छः पॉइंट बना दिया हूँ। अगर कोई एक नॉर्मल लेमैन भी अगर वो जजमेंट नहीं पढ़ सकता है, मान लो कि चवालीस पेज पढ़ने के उसके पास टाइम नहीं है, तो वो उसको एक दो पेज में समझ ले और उसको हम पीडीएफ तपस के जो पीडीएफ है जो अपना टेलीग्राम चैनल है उसके ऊपर भी हम उसको उसमें रख देंगे, आप उसे देख सकते हैं, ठीक है। और उसको मैं क्वेश्चन के हिसाब से डिफाइन करने की कोशिश करूंगा कि रिक्रूटमेंट प्रोसेस होता क्या है और कैसे रिक्रूटमेंट प्रोसेस को छेड़खानी कर रही है। ऐसा नहीं है कि ये पहली बार हुआ है। आप राजस्थान का केस ले लो, एमपी का केस ले लो, या फिर हरियाणा का सिविल सर्विसेज जो जुडिशरी का केसेज है उसका ले लो, उसमें सारे केसेस के बारे में सुप्रीम कोर्ट ने डिस्कस किया है कि आप किस तरीके से जो है एक जो एक नोटिफिकेशन से लेके सिलेक्शन का प्रोसेस होता है, आप कहाँ कहाँ पे छेड़खानी करते हो और कहाँ कहाँ पे आप नहीं कर सकते हो। तो ऑन दैट बेसिस मैं आपको कुछ सुप्रीम कोर्ट के जो जजमेंट है उसको बताने की कोशिश करूंगा और एक उसमें आपको जितनी भी हेल्प हो सकेगी मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको देना चाहूँगा। और आप लीगली थोड़े अवेयर हो जाओ कि लीगली भी अब थोड़ा सा यूपीपीसीएस के ऊपर प्रेशर पड़ेगा कि पहले तो थोड़ा डर था कुछ लोगों को कि अगर ये कोर्ट केस होता है तो अपने फेवर में गिरेगा कि नहीं गिरेगा। ऑल्दो वो लिटिगेशन जब भी होता है तो उससे नुकसान बच्चों का ही होता है। सरकार का क्या है, सरकार आती जाती है और वो अपने हिसाब से काम करती हैं, आप सब जानते हैं। लेकिन जो मेन विक्टिम होते हैं उसमें वो होते हैं स्टूडेंट कम्युनिटी। और बहुत सारी वीडियोज़ मैं सुन रहा था, बहुत सारे लोगों का मैं बात जानने की कोशिश किया हूँ और वो हमेशा कहते हैं कि इसमें भी ऐसा नहीं है कि यूनिफॉर्मिटी के साथ अगर लड़कों के साथ अगर ये अन्याय हो रहा है तो लड़कियों के साथ थोड़ा बर्डन डबल हो जाता है। कुछ लड़कियों का मैं भी सुन रहा था, उसमें बोल रहा था कि मेरे पास लास्ट अटैम्प्ट थे, कुछ कह रहे हैं कि मेरे घर वाले ने मुझे एक साल दिया था कि मैं इसको किसी तरीके से निकालूं, ठीक है, अदरवाइज़ वो मेरी शादी करवा देंगे। बहुत सारे सोशल प्रेशर होते हैं बच्चों को इस कठिन परिस्थिति का सामना कर, करते समय के साथ। तो स्टेट गवर्नमेंट को हमेशा इस सब चीज़ों को भी कंसिडर करना चाहिए, अपनी सोशल स्ट्रेटा भी समझना चाहिए कि यहाँ के लोगों की क्या है, आमदनी कितनी है, लोगों ने ज़मीनें बेच के, लोगों ने गिरवियाँ रख के, बहुत सारी मम्मी ने अपनी गहने रख के, ठीक है, अपने बच्चों को पढ़ाने की कोशिश की है। तो on that basis supreme court का ये जजमेंट इस समय पे आना एक टाइप का एक बूस्ट, एक बूस्टिंग एनर्जी होगा, एक टाइप का एक बूस्ट करेगा स्टूडेंट को कि वो लीगली भी अब थोड़ा सा स्ट्रांग है। और जहाँ तक मैं जानता हूँ, जितनी मेरी समझ है लीगल की अंडरस्टैंडिंग करने में, तो सरकार को थोड़ा सा प्रेशर तो पड़ेगा इसके ऊपर। तो आप, मैं चाहता हूँ कि ये वीडियो के माध्यम से मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप इस दो पेज को पढ़ो और इसमें वो हर वो चीज़ लिख दी गई है, ठीक है, वो चौवालीस पेज पढ़ने के बाद, जिससे आप स्ट्रोंग हो जाओगे। आप जिनसे भी बात करना चाहो, जो भी एडमिनिस्ट्रेशन बॉडी होगी वहाँ पे, आप उसको समझाने में सक्षम होगे कि देखो भाई ये ये मेरे राइट्स हैं, सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट ये कहता है कि तुम खेला के बीच में खेला का नियम कैसे बदलोगे, या खेला के बाद होने के बाद भी नियम बदल सकते हो कि नहीं, या फिर रिक्रूटमेंट प्रोसेस क्या होता है, या फिर सिविल सर्विस एग्जाम का ऑब्जेक्टिव क्या है, आ, या फिर आर्टिकल चौदह आर्टिकल सोलह का वायलेशन कैसे है, ठीक है, और या फिर जो कुछ डॉक्ट्राइन दिए हैं इसमें, ठीक है, कि डॉक्ट्राइन ऑफ अलग अलग डॉक्ट्राइन दिए हैं इन्होंने, ठीक है, उसको भी हम डिस्कस करेंगे। जैसे एक डॉक्ट्राइन ऑफ लेजिटिमेट एक्सपेक्टेशन की बात इन पब्लिक लॉ के बीच में बात हो रही है, तो उसको एक दो लाइन में समझाने की कोशिश करूंगा। सो स्टार्ट करते हैं, टाइम वेस्ट ना करते हुए एज यूजुअल। तो ये केसेज ऐसा था कि Tej Prakash Pathak versus Rajasthan high court का केस था, लंबा केस था, समझने की कोशिश करेंगे कि क्या था उसमें। कुछ इसी टाइप की सिविल प्रोसेस को लेके, जुडिशरी को लेके कुछ वहाँ पे चल रहा था। अपने को उससे मतलब नहीं है, एज ए स्टूडेंट हमें ये नहीं मतलब है कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ, ठीक है। उसका जजमेंट अपने लिए प्रॉफिटेबल है, अपने को ये समझना है कि वो जजमेंट जो आया है वो हर एग्जाम के आसपास जो है वो उसका जो रेशियो है वो लगेगा, तो हम उसको समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले जो इस जजमेंट में Tej Prakash Pathak versus Rajasthan high court के जो जजमेंट आया है, सुप्रीम कोर्ट के, सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया है इसके ऊपर, उसमें ये डिस्कस करने की कोशिश किया, उसको मैंने क्वेश्चन आंसर के फॉर्मेट में बनाने की कोशिश किया और ले लैंग्वेज में रखने की कोशिश कर रहा हूँ। लिटिगेशन वाले लैंग्वेज जो होते हैं वो थोड़ा सा टफ ही होते हैं, थोड़ा सा टफ बनाने की कोशिश भी होती है आजकल मार्केट में, आप यू कैन अंडरस्टैंड दैट कि क्या हो रहा है। मैं उसको सिंपल रखने की कोशिश कर रहा हूँ। तो उसमें पहला जो रीजन है, पहला जो क्वेश्चन मैंने जो आप लोग के लिए बनाया है उसमें यह है कि when the recruitment process commence and come to end. Supreme court ये पूछना चाह रही है कि तुम बता दो कि रिक्रूटमेंट प्रोसेस कमेंस कब होती है और एंड कब होता है, ठीक है। जब भी कोई सरकार कुछ इस टाइप की नोटिफिकेशन निकालती है तो नोटिफिकेशन में क्या सब होगा और कितने तारीख को वो एंड होगा, वो जानना जो है बहुत ज़रूरी है, ठीक है। नोटिफिकेशन और जो सर्विस के रूल्स होते हैं, स्टेट गवर्नमेंट के अपने रूल्स होते होंगे, पब्लिक सर्विस कमीशन का रूल्स होते हैं, वो उसको समझने का बहुत ज़रूरी है। तो इसका, इस पर सुप्रीम कोर्ट ये कहती है, the process of recruitment begin with the issuance of advertisement and end with the filling of notified vacancy.
जब एडवर्टाइजमेंट जो है इशूंस होता है, जब उसको रिलीज होता है, वहाँ से लेके जब तक वो फाइल होता है, वैकेंसी जितनी भी है उसको जो उसके लिए लोग फॉर्म भरते हैं, तो ये प्रोसेस है। It consist of various step, इसमें बहुत सारे स्टेप्स होते हैं रिक्रूटमेंट प्रोसेस में। कैसे स्टेप होते हैं? इनवाइटिंग एप्लीकेशन, एप्लीकेशन मांगते हैं, अपने लोग से बोलते हैं एप्लीकेशन भरो। स्क्रूटनी ऑफ एप्लीकेशन, हमारे एप्लीकेशन को चेक किया जाता है। रिजेक्शन ऑफ डिफेक्टिव एप्लीकेशन, हम लोग मान लो पेमेंट नहीं किए, कुछ नहीं किए, या फिर हमने कुछ गलत भर दिया तो रिजेक्ट हो जाता है, आप सबको पता है डिफेक्टिव एप्लीकेशन बोलते हैं उसको। एलिमिनेशन ऑफ इनएलिजिबल कैंडिडेट, 35 साल की जगह पे 40 साल, 40 साल के जगह पे 45 साल वाले बंदे फॉर्म भर देते हैं तो वो रिजेक्ट हो जाता है। कंडक्टिंग एग्जाम, एग्जाम को कंडक्ट कराना, और कॉलिंग फॉर इंटरव्यू और viva voce and the preparation of list of successful candidate for the appointment. और लास्ट में सक्सेसफुल कैंडिडेट का जो लास्ट में लिस्ट में मेरिट में नाम आता है, जिसमें आप लोग कुछ सेलेक्ट होते हैं, एसडीएम कुछ डीवाईएसपी, ठीक है। तो वो ये प्रोसेस जो है वो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है। कमेंस कब से हुआ, नोटिफिकेशन से लेके, और एंड कब हुआ, अपॉइंटमेंट लेटर देने के बाद, ये कम टू एंड होता है। तो ये, ये चीज़ें हमें समझने की ज़रूरत है कि ये पूरा जो है एक टाइप का पहला क्वेश्चन का है। सुप्रीम कोर्ट ने इसको कैटेगोरिकली डिफाइन किया है कि रिक्रूटमेंट प्रोसेस कमेंस कब होता है और एंड कब होता है। नेक्स्ट दूसरा क्वेश्चन जो है वो basis of the doctrine that rule of the game must not be change during the course of game और after the game is played. ठीक है, जो रूल ऑफ गेम को लेके जो बच्चे लोग कह रहे हैं कि जो खेला का जो नियम है वो खेल खेलते समय और खेल खत्म होने के बाद, ठीक है, खेल खत्म होने के बाद भी चेंज कर दिया इन लोगों ने। बहुत सारे केस लॉज है, उसके ऊपर डिस्कस नहीं करना चाहूँगा मैं, ठीक है, क्योंकि सत्तर परसेंट पे क्वालिफिकेशन मान लो कि लग गया, आप मेरिट में आगे सत्तर परसेंट अगर ले आए तो आपका जो है वो इंटरव्यू कॉल आ जाएगा या फिर आप सेलेक्ट हो जाओगे इस टाइप का। बाद में जाके बहुत सारे जुडिशरी के एग्जाम में उन्होंने क्या किया, पचहत्तर परसेंट कर दिया, ठीक है, कि आपको पचहत्तर परसेंट लाना पड़ेगा, लेकिन पहले सत्तर था, फिर पचहत्तर हो गया, एक एग्जाम प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद अस्सी परसेंट कर दो, तो आर्बिट्रेरली आप नहीं कर सकते हो। तो रूल ऑफ गेम को समझना पड़ेगा। तो हमको ये समझना पड़ेगा कि इस वाले केसेज में, यूपीपीसीएस वाले केसेज में रूल ऑफ गेम को कैसे ये डैमेज कर रहे हैं, और अभी मिड ऑफ द गेम है, ठीक है, अभी तो हमने एग्जाम दिया नहीं है, प्री होने वाला है, तो मिड ऑफ द गेम में भी चेंज कर सकते हैं कि रूल चेंज कर सकते हैं कि नहीं, वो भी समझने की ज़रूरत है। जैसे एक तो होता है कि आप प्री दे दिए, मेंस दे दिए, इंटरव्यू दे दिया, और उसके बाद उसने बोला कि नहीं नहीं मैं आपको नहीं लूँगा, अब जो है वो मैं सोच रहा हूँ कि जो बंदे 75% लेके आएंगे उनको दूंगा, ठीक है, ओवरऑल की बात कर रहा हूँ, एक मोटा मोटी पर कर रहा हूँ कि सत्तर परसेंट आपने लाए, स्टूडेंट ए ने लाया, सत्तर पचहत्तर परसेंट बी ने लाया, कहीं भी नोटिफिकेशन में नहीं लिखा था कि सत्तर परसेंट पचहत्तर परसेंट लाना है, ठीक है, लेकिन अब बाद में स्टेट गवर्नमेंट है वो कुछ भी कर सकता है, बोलेगा ठीक है यार पचहत्तर परसेंट चाहिए, ठीक है, तो सत्तर परसेंट वाले के साथ तो एक टाइप का डिस्क्रिमिनेशन हो गया। ठीक, so rule of game complete होने के बाद, मतलब आप सिलेक्शन प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद और rule of game mid of the selection process, दोनों में चेंजेस नहीं कर सकते हो आप। तो ये हमारे लिए मिड ऑफ द जो रूल ऑफ गेम है ना वो इंपॉर्टेंट है। कैसे आप समझाते हैं, सो ये doctrine of rule of game क्या कहता है? कहता है कि the doctrine prescribing change of rule midway through the game और after the game is played is predicated on the rule against arbitrariness enshrined in article 14 of the constitution. ठीक है, आप आर्टिकल 14 का कैसा वायलेशन हो रहा है वो देखो। Article 14 state that equality before law in which state shall not deny to any person equality before the law और equal protection of law within the territory of India. आप सबको पता है आर्टिकल 14 का मतलब क्या है, ठीक है, वो बताने की जरूरत नहीं है। आर्टिकल 16 का भी वायलेशन है। अगर आप आर्टिकल 16 को अच्छे से देखते हो ना तो आपको राइट टू इक्वल अपॉर्चुनिटी होता है। आप स्टेट गवर्नमेंट अगर कोई पोस्ट निकालते हैं तो आप इक्वल अपॉर्चुनिटी आपको मिलती है, आपका जो है किसी और के साथ भेदभाव ना हो, ठीक है। आपको जो रिक्रूट कर रहे हैं सिलेक्शन प्रोसेस में तो कैंडिडेट ए को, अ, प्रिविलेज ना दिया जाए और बी को उसको दंड ना दिया जाए, पनिशमेंट ना दिया जाए, privilege versus punishment. So, equality होनी चाहिए। तो आर्टिकल 14 जो है एक टाइप में बेसिक्स हैं और आर्टिकल 16 जो है उससे निकलने वाला एक निचोड़ है कि अगर, अगर 16 का वायलेशन कर रहा है कोई, आपको नहीं दे रहा है, तो इसका मतलब आर्टिकल 14 का वायलेशन कर रहा है, ठीक है, उसको समझने की जरूरत है। तो ये जो डॉक्ट्राइन है वो इस टाइप की बातें करता है कि आर्टिकल 14 कैसे वायलेट होता है और आर्टिकल 16 कैसे वायलेशन होता है, ठीक है। तो आपको जब सिलेक्शन प्रोसेस के लिए जब आपको, अ, स्टेप बाय स्टेप जब प्री मेंस और इंटरव्यू लेते हैं तो वो एक टाइप के right to opportunity of giving to employment है, ठीक है। अगर आप आर्टिकल 309 पढ़ोगे तो सर्विस में उसमें भी है कि एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के बीच का रिलेशन है, वो we are not going to discuss in depth, उसमें नहीं जा रहे हम, वो एक टाइप का लीगल चीज़ें हो जाएंगी। मैं एक नॉर्मल ले मैन, जो लेमैन है उनको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आर्टिकल 14 और आर्टिकल 16 का रिलेशन है। बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं आर्टिकल 14 है, लेकिन मैं बोलूँ आर्टिकल 16 भी पढ़ो अच्छे से, 14 और 16 साथ में चल रहा है इसमें, ठीक है, इस, अ, जजमेंट के हिसाब से कह रहा हूँ, ठीक है। Article 16 is only an instance of application of concept of equality enshrined in Article 14. In other words, Article 14 is, 14 is genus and while Article 16 is spe-, species. तो आपको 14 और 16 का आपको समझ में आ गया। Article 16 gives effect to concept of equality in all matter related to public employment. ये मैंने आपको बता दिया। These two article strike an arbitrariness in state action ensure fairness and equality of treatment. ये 14 और 16 जो है वो स्टेट के ऊपर एक टाइप का बाउंडेशन है। फंडामेंटल राइट क्या है, स्टेट के ऊपर एक टाइप का बाउंडेशन होता है, आप सबको पार्ट 3 पता है। तो एक टाइप का आर्टिकल 14 और 16 जो है वो स्टेट को मजबूर करता है। क्या मजबूर करता है कि आप फेयर रहो और इक्वल ट्रीटमेंट करो। तो ये फेयरनेस नॉर्मलाइजेशन जब लेके आएंगे तो फेयरनेस कहाँ से आएगा, ट्रांसपेरेंसी कहाँ से आएगी, ठीक है। अगर एक बंदा जो है वो 120 लाने के बाद भी सिलेक्शन नहीं लेता और एक बंदा 100 नंबर पे सिलेक्शन लेता है तो फेयर तो है ही नहीं एग्जाम, ठीक है। उसी को लेकर तो डिबेट है पूरा, बच्चे लोग जो डिमॉन्स्ट्रेशन कर रहे हैं उसका मेन मुद्दा ही यही है। The principle of fairness in action. अब फेयरनेस की बात कर रहे हो तो फेयरनेस होता क्या है, कोर्ट कहती है, मैं नहीं कह रहा हूँ, कोर्ट कह रही है, उसको समझिए। The principle of fairness in action requires that public authority be held accountable for their representation. Accountable होना है, अकाउंटेबिलिटी होनी है, तो फेयरनेस अकाउंटेबिलिटी से रिलेशन है इनका।
Good administration required public authority to act in a predictable manner and honour the promise made or practice established until there is a good reason not to do so. Good administration का जो आप बात करते हो कि गुड गवर्नेंस, गुड एडमिनिस्ट्रेशन, बड़ी बड़ी बातें होती हैं, उसका मतलब क्या है? उसका मतलब समझो कि उसका मतलब कोर्ट ऐसा कहती है कि requires public authority to act in predictable manner, जहां पे स्टूडेंट प्रिडिक्ट कर सके कि मेरा एग्जाम का मेथड ये है, मेरे एग्जाम का सॉल्यूशन इस तरीके से करूंगा, मेरे क्वेश्चन इस तरीके से चेक हुए जाएंगे, ठीक है। ये नहीं कह रहा है कि मेरे को इस पाँच नंबर में पाँच नंबर दे दो, वो मेथड नहीं कह रहा हूँ मैं। ये कह रहा है कि कॉपी कैसे चेक होगी, कितने दिन में होगी, कभी-कभी तो आपको कॉपी भी नहीं मिलता है देखने को, ठीक है। मैंने बहुत सारे लोगों को सुना है, मेरे कुछ फ्रेंड्स ऐसा कह रहे हैं कि, अ, उनकी कॉपी बहुत अच्छी से चेक नहीं हुई है, ठीक है, जिस रेशियो में चेक होनी चाहिए थी, ठीक है, वो अलग मेथड है। लेकिन मैं ये बता रहा हूँ कि अब अगर गुड एडमिनिस्ट्रेशन की बात करोगे तो गुड एडमिनिस्ट्रेशन का पार्ट ये सब है। गुड एडमिनिस्ट्रेशन में क्या है? Requires public authority to act in a predictable manner. What is, what do you mean by the predictable manner? Predictable manner मतलब जहां स्टूडेंट सोच सके कि ये मेथड है, ये सिलेक्शन प्रोसेस है, प्रिडिक्ट कर सके। ये नहीं कि एक दिन रात में आपको शंकर जी की वो प्रकट हो गए और आप कह रहे हैं कि चलो आज से जो है वो, आ, मैं एग्जाम का जो प्रोसेस है, स्टेप है, ठीक है, वो चेंज करता हूँ, आज से नॉर्मलाइजेशन लागू है तेरे लिए, ठीक है। ये नहीं हो सकता है। ये ठीक है, ये स्टूडेंट का जो कंसर्न है वो बिल्कुल जायज़ है, ठीक है, बिल्कुल उसको इंडोर्स किया जाता है। और कहते हैं प्रैक्टिस इसलिए अनलेस, जब तक कि अगर ऐसा करने को मजबूर ना हो, कोई ऐसी मतलब आफत ना आ गई हो कि ठीक है मतलब चेंज करना ही पड़ेगा, इमरजेंसी तो आई नहीं है, कुंभ तो हो ही रहा है, तो आपको कोई मेडिकल इमरजेंसी नहीं है, कोई पब्लिक इमरजेंसी नहीं है, कुछ नहीं है, बस आप कह रहे हो कि मेरे पास, अ, जो है वो एक अच्छा सेंटर नहीं है, ठीक है। सेवेंटी फाइव स्टेट, उस सेवेंटी फाइव डिस्ट्रिक्ट है मेरे हिसाब से यूपी, यूपी में, और ठीक है, और आप इकतालीस में जाके आप जो है वो एग्जाम को कंडक्ट कराने जा रहे हो, बाकी तीस में क्या आपके पास इतना भी बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, आपके पास पुलिस पर्सनल नहीं है, आपके पास D M S D M नहीं है, या फिर नीचे कोई बंदे नहीं है जो उसको रिक्रूटमेंट प्रोसेस को जाके इन्विजिलेट कर सके। That is the problem of your side, not the student side. So court बहुत ही कैटेगोरिकली इसको डिफाइन करती है, ठीक है, उसको समझने की ज़रूरत है। स्टेट गवर्नमेंट जितनी जल्दी समझ ले उतने बेहतर है, ठीक है। इस, इस जजमेंट के माध्यम से मैं यही कहना चाह रहा हूँ कि स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर ये बहुत बड़ा अपने आप में एक, अ, समझने की ज़रूरत है कि आप समझ लो, कोर्ट ये सब कह रही है, कोर्ट में केस जाएगा तो आपको सुनना ही पड़ेगा, दो टूक सुन के आओगे आप वहाँ से। उसके बाद फिर क्या कहती है कोर्ट, ये भी कहती है कि changing the rule of game either mid stream और after the game is played is an aspect of retrospective law making power. अगर आप मिडवे में चेंज करते हो, mid of the selection process में, या फिर गेम खत्म हो गया है, इलेक्शन, इलेक्शन, सॉरी, सिलेक्शन खत्म हो गया है, सिलेक्शन का प्रोसेस खत्म हो गया, इंटरव्यू दे चुके हैं बच्चे, अगर आपने उसको वहाँ पे चेंज किया है, ठीक है, सो ये पावर जो है रेट्रोस्पेक्टिवली आप एक्सेस कर रहे हो, और ये जो है वो power law making body, sovereign body जो होती है उसके पावर होती है। कुछ केसेज में होंगे अगर डेलीगेट हुआ होगा तो, लेकिन वो मोस्टली उनके पावर है, सॉवरेन पावर होता है। लेजिस्लेटिव का काम किसका है? लेजिस्लेट करने का काम क्या है? लेजिस्लेचर का काम। जो विधानसभा है, यूपी की विधानसभा है या फिर एमएलसी है, वो डिसाइड करेंगी कि कैसे होनी चाहिए। लेजिस्लेटिव पावर तो वही होता है, रेट्रोस्पेक्टिवली कुछ भी चेंज करना। For example, under the scheme of our constitution, an absolute and non-negotiable prohibition against retrospective lawmaking is made only with reference to creation of crime. केवल क्राइम के मामले में आप रेट्रोस्पेक्टिवली जाके पीछे जाके आप चेंज कर देते हो, ठीक है, वो उसको भी बहुत सारे जजमेंट में सही नहीं माना जाता है कि मतलब आप, अ, दस साल पुराना वो जो क्राइम नहीं था उसको क्राइम डिक्लेयर कर देते हो, लेकिन वो सॉवरेन बॉडी है, पार्लियामेंट अगर करना चाहिए तो कर सकती है, ठीक है, इसको मद्देनजर रखते हुए। लेकिन आप एक पब्लिक सर्विस कमीशन हो, ठीक है, आप, आपके पास इतनी अथॉरिटी नहीं है कि आप ये सब कर सको, ठीक है, कोर्ट ये कहती है। और करेगी भी तो कौन सा है, सॉवरेन बॉडी भी करेगी तो क्राइम वाले केसेज में करेगी, ऐसा नहीं जहाँ रिक्रूटमेंट प्रोसेस में आप रेट्रोस्पेक्टिवली जाके चेंजेस कर रहे हो और फिर बच्चे को परेशान कर रहे हो, ठीक। Any other legal right और obligation could be treated, altered, extinguished retrospectively by the sovereign law, बता दिया आपको। However such drastic power is required to be, लेकिन ये भी पावर आर्टिकल चौदह और आर्टिकल सोलह के को मत्ते रहते हुए, उसको ध्यान में रखते हुए होगा, ठीक है। That means I am, I am just trying to explain that कि even the state legislature have power और द सेंट्रल गवर्नमेंट और parliament has power to retrospectively change the act, rule or something like that, but it will not absolutely absolute way. That means it will be challenged, it will be checked in the eye of Article 14 or 16. Article 14 और 16 को मद्देनजर रखते हुए ही आप रेट्रोस्पेक्टिवली चेंज कर सकते हो। आपके पास ब्लैंकेट नहीं है कि आप आए और आप भी वही वाला सेम है, आप एक रात आपको भगवान आए और आपने बोला कि चेंज, नहीं, वो आर्टिकल 14 का चेक होगा, जो भी उसकी, अ, टेस्टिबिलिटी होगी वो चेक होती है, आर्टिकल 16 की चेक होगी, तब जाके आप बोलोगे हाँ ठीक है कि नहीं है, अंडरस्टैंड, उसको समझने की जरूरत है। तो आप इसको अच्छे से समझ लो। What is the doctrine of legitimate expectation in public law? ये तीसरा चीज़ें हैं जिसको मैं टारगेट करना चाहूँगा कि इसका मतलब ये है कि legitimate expectation in public law क्या होता है। कोर्ट कह रही है, ये, ये भी एक टाइप का डॉक्ट्राइन है। डॉक्ट्राइन ये कहता है कि स्टूडेंट को ये पता होना चाहिए कि मेरा पेपर का मेथड क्या है, मेरे पेपर का मोड क्या है, मेरे पेपर में कट ऑफ कितने होंगे। ये एक लेजिटिमेट एक्सपेक्टेशन है जो स्टूडेंट को होता है। तो फिर इसका मतलब होता क्या है लेजिटिमेट एक्सपेक्टेशन?
तो गवर्नमेंट से एक्सपेक्ट किया जाता है कि आप अपने प्रीवियस रिकॉर्ड जो भी हो उसको ध्यान में रखते हुए उसको वैसी क्रम में आप उसको रखोगे, आपकी पॉलिसी वैसी कुछ होगी, ठीक है। ऐसा नहीं है कि पॉलिसी चेंज नहीं हो सकती है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, कोर्ट भी ये नहीं कह रही है कि पॉलिसी चेंज नहीं हो सकती, लेकिन वो पॉलिसी पब्लिक इंटरेस्ट में, लार्जर पब्लिक इंटरेस्ट में ध्यान में रखते हुए चेंजेज होगी। अंडरस्टैंड? आप ये नहीं कह सकते हो कि अचानक कि मैं एक दिन पॉलिसी चेंज कर दिया हूँ, ठीक है। पॉलिसी चेंज करोगे तो भी उसको आपको पब्लिक, लार्जर पब्लिक इंटरेस्ट बताना पड़ेगा क्यों पॉलिसी चेंज करो। जैसे दिल्ली का शराब घोटाला का केस आपको पता होगा, पॉलिसी चेंज हुई है लेकिन पब्लिक इंटरेस्ट में था कि उसके खुद के इंटरेस्ट में था, वो तो कोर्ट में अभी मामला है सब जुडाइस है। सेम चीज़ें अगर गवर्नमेंट पिछले दस साल से one day one shift exam लेती है, उसको चेंज करने की ज़रूरत अचानक पंद्रह दिन पहले एग्जाम से एक महीने पहले क्यों पड़ी, ये आपको समझने की ज़रूरत है। दैट मीन्स कि जो डॉक्ट्राइन ऑफ लेजिटिमेट एक्सपेक्टेशन है इन पब्लिक लॉ, उसको वायलेशंस हुए हैं। यस, सो, uh, अगली चीज़ जो है जिसको हम समझने की कोशिश करेंगे कि अगर doctrine of legitimate expectation student का एक अधिकार है तो क्या स्टेट गवर्नमेंट के पास पावर है कि, या फिर कुछ ऐसा कह लें कि कुछ लिमिटेशन है क्या इसका, इस डॉक्ट्राइन का कोई लिमिटेशन है जहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट को पॉलिसी चेंज करने के लिए कुछ छूट मिली हो? तो आंसर इज येस. ऐसा नहीं है कि स्टेट गवर्नमेंट के पास पावर नहीं है, यस है, वो लेजिस्लेट कर सकते हैं, वो पॉलिसी को चेंज कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे कि वो पॉलिसी जो भी चेंज कर रहे हैं वो लार्जर पब्लिक इंटरेस्ट के लिए हो, उसको ध्यान में रखते हो उनके लिए हो, उनको, उनके लिए वो शॉकिंग न्यूज़ ना हो। जैसे यूपीपीसीएस में स्टेट गवर्नमेंट ने या फिर उनकी जो पब्लिक सर्विस कमीशन हैं वो इस टाइप की चीज़ों को लेके आया है कि नींद से जगे तो नॉर्मलाइजेशन है, नींद से सो गए तो फिर कोई दूसरा, उठे तो कुछ और, तो वो नहीं हो सकता है। लार्जर पब्लिक इंटरेस्ट ध्यान में रखा जाएगा, उसके लिए बाकायदा केस लॉ है, बता देता हूँ आपको। इन शिवानंदन सिटी केसेस जो हैं, अगर आप उसको पढ़े, जजमेंट को पढ़े, तो उसमें काफ़ी अच्छे से लिखा है। क्या लिखता है वो भी बता देता हूँ, दो लाइन की बातें हैं, समझिए। Court state that the underlying basis for the application of doctrine of legitimate expectation has expanded and evolved to include the principle of good administration. आप ये जो लिमिटेशन का जो मिलेगा आपको गुड एडमिनिस्ट्रेशन के लिए मिलेगा, ठीक है, कि आप एक अच्छा एडमिनिस्ट्रेशन लाने के लिए चेंज करने की जरूरत है, तो स्टेट गवर्नमेंट अपनी पॉलिसी चेंज कर ले, कोई दिक्कत नहीं है हमें, और ना स्टूडेंट को दिक्कत होगी, बशर्ते ध्यान रहे, ध्यान रखना, मैं कान खोल के सुनो, The principle of good administration required that the decision of public authority must withstand the test of consistency, comma, transparency and predictability to avoid being regarded as arbitrary and therefore violative of Article 14 of the Constitution.
कुछ तो लॉजिक रखोगे भाई, कुछ तो कॉन्सिस्टेंसी कंसिस्टेंसी फॉलो करोगे, कुछ तो ट्रांसपेरेंसी दिखाओगे, बताओगे बच्चे को कि क्यों ला रहे हैं, इससे तुम्हारा क्या प्रॉफिट होगा। सीधे उठ के एक दिन आ गए सीधे परसेंटाइल सिस्टम लेके आ जाओगे। सी सेट का पेपर पता नहीं है कि उसमें कट ऑफ आता है। प्रिडिक्टेबिलिटी टू अवॉइड, प्रिडिक्ट कर सके बच्चे, ठीक है, कि इसमें मेरे कितने मार्क्स आएंगे, अगर मैं इतना सॉल्व करूंगा तो इतने इतने मार्क्स गिरेंगे, कितने। ये एक ऐसा तुम समझ लो कि किसी सेट में आ, सेशन में बच्चे वहाँ पे पाँच हज़ार आ गए तो उसका परसेंटाइल कम हो जाएगा, किसी में तीन हज़ार है तो परसेंटाइल बढ़ जाएगा। ये तो बच्चे के प्रेजेंस होने पे उसकी क्वालिफिकेशन डिपेंड कर रहा है। तो it will be definitely the bad law मेरे हिसाब से। और कोर्ट भी यही कह रही है कि गुड एडमिनिस्ट्रेशन के लिए तुम्हें ये लिमिटेशन का power doctrine of legitimate expectation के लिए दिया जा रहा है। ठीक है, कुछ लोगों को ये चीज़ नहीं समझ में आएगी, ठीक है, मैं उम्मीद भी नहीं करता हूँ कि आप सबको ये चीज़ समझ में आए, लेकिन जो लोग इस केस को लड़ेंगे वो डेफिनेटली समझेंगे कि ये वीडियो उनके लिए क्यों इंपॉर्टेंट है। What has been discuss in K Manjushree case, इस पूरे उसमें के मंजूश्री का केसेज को बहुत बार उसमें डिस्कस किया गया है। के मंजूश्री का केसेज को लेके इसमें केवल एक लाइन में समझो कि in in this case court clearly stated that changing the rule of the game after the game was played which is clearly impermissible. That means कि अगर सिलेक्शन का प्रोसेस पूरा कंप्लीट हो जाता है और उसके बाद अगर आप गेम चेंज करते हो तो ये जो के मंजूश्री का केसेज है ना, जब आपका selection process complete pre mains interview हो जाता है उसके बाद अगर छेड़खानी करते हैं, ठीक है, तब का है। लेकिन हमारा केस वो नहीं है, हमारा तो एग्जाम नहीं हुआ, तो mid of the selection process अगर करता है तो क्या होगा, तब भी उसका आंसर जो है उसमें यही राजस्थान केसेज लगेगा कि आप नेक्स्ट। सो इस सब को ध्यान में रखते हुए लास्ट जो मैंने लिखने की कोशिश किया हुआ है, what is the ultimate object of any process of selection of selection for entry into a public service. Public service में किसी बंदे को सेलेक्ट करने का ऑब्जेक्टिव क्या है, स्टेट गवर्नमेंट इस टाइप की एम्प्लॉयमेंट जो जनरेट करती है उसका पीछे का रीजन क्या है। आप I S, P C S, civil service के जो भी बंदे डी वाई एस पी बनते हैं, टैक्स ऑफिसर बनते हैं, आर टी ओ जो भी बनते हैं आप लोग, गवर्नमेंट का, गवर्नमेंट को इससे हासिल क्या होता है, गवर्नमेंट इस एग्जाम का कंडक्ट कराने का मतलब क्या है, वो समझिए। The ultimate objective of any process of selection for entry into a public service is to secure the best and most suitable person for the job. SUPREME COURT कह रही है साहब, हम नहीं कह रहे। हम आपको बार बार आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट मैं पढ़ रहा हूँ, बोल रही है कि जो बेस्ट कैंडिडेट है उसको जॉब देना है, हवा में उठ के किसी को नहीं देना है भाई। और नॉर्मलाइजेशन जो है वो हवा में उठ के किसी को भी जॉब देने के बराबर है। कहाँ से बंदे आ रहे हैं, कौन आ रहा है, कितने मार्क्स मिलने पे कौन सेलेक्ट हो रहा है, कोई ज़्यादा स्कोर कर रहा है तो नहीं सेलेक्ट हो रहा है, ये सब अनफेयर है।
तो कोर्ट कोर्ट ये कह रहा है कि आपको most suitable person for job avoiding patronage and favouritism favouritism को तो खत्म करना है। आप बढ़ाने की कोशिश कर रहे हो। आप समझो जजमेंट आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है। Selection based on merit tested impartiality and objectivity ये सब चीज़ें जो हैं, ये सिविल सर्विस एग्ज़ाम कराने के मूल मंत्र हैं। Is essential foundation of any useful and efficient public service इसी के ऊपर चोट है। तो मेरे सारे दोस्तों, ये जजमेंट आपके लिए एक टाइप का एक एसेट है, उसकी तरह यूज़ करो। इसमें पब्लिक सर्विस जो होता है वो गुड एडमिनिस्ट्रेशन के लिए होता है और खुल के लिख दिया गया। अनफेयर प्रैक्टिस नहीं कर सकते हैं वो, नॉर्मलाइजेशन तो कर ही नहीं सकते वो। सो आप उसको ध्यान रखें। मुझे लगा ये जजमेंट पढ़ने की ज़रूरत है और मैंने उसको पढ़ को जितना कम से कम हो सका वो आपको बताने की कोशिश किया है। और ये आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा जजमेंट, इसका सिनॉप्सिस मिल जाएगा आपको। तब तक आप अपने आंदोलन को मजबूत रखें, मजबूती के साथ लड़ें, आप शांतिपूर्ण आंदोलन करें। जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं उसके अंदर में, उसके जो एम्बिट में हैं, जो भी हैं, वो आप प्रदर्शन करें, अपनी मांग करें, डिमांड करें, डिमॉन्स्ट्रेट करें। सारी चीज़ें जो है वो वायलेंट फ्री होनी चाहिए, आप कर सकते हैं। और लीगली भी एज ए एडवोकेट मैं आपको बता रहा हूँ, लीगली भी आप स्ट्रांग हैं, ठीक है। तो आप अपना मनोबल ना हारें और ये जो इनजस्टिस की लड़ाई है उसको लड़ें। आपका जो भी इसमें लगे कि कभी भी मेरी ज़रूरत पड़े तो आप डेफिनेटली रीच आउट कर सकते हैं Tapas IAS पे, ठीक है। आप मेल कर सकते हैं हमें, ठीक है। डेफिनेटली जितनी मदद होगी वो मैं करूँगा। तब तक अपना ध्यान रखें और बस लड़ते रहें। Have a nice day, take care.